हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विरत selection mentor में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आप आज हम लोग टॉपिक में स्थानीय स्वशासन, स्थानीय शासन के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो हम पढ़ेंगे यहाँ पर स्थानीय शासन, माफ़ कीजिएगा शासन, और पंचायती राज के बारे में पढ़ेंगे, पंचायती राज। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन किस प्रकार से आपके एग्जाम में बन सकते हैं। आपके एग्जाम में सीधे प्रश्न यहाँ पर बन सकते हैं कि जो स्थानीय शासन है उससे संबंधित प्रश्न जो बनेंगे उसमें आपको बताया जा सकता है कि स्थानीय शासन की उपलब्धियों के बारे में बताइए, महत्व के बारे में बताइए, या फिर आपसे पूछा जा सकता है पंचायती राज प्रणाली जो है उससे संबंधित किस प्रकार के संशोधन भारतीय संविधान में किए गए हैं, उससे संबंधित प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकते हैं, या फिर पंचायती राज की जो उपलब्धियां हैं उनके बारे में प्रश्न आ सकता है। तो मैं कुछ पॉइंट यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, ऐसे आपसे इस चैप्टर से जो मैं पढ़ा रहा हूँ इससे इस तरीके के क्वेश्चंस बनेंगे। जैसे आपसे पूछा जा सकता है, बताइए स्थानीय शासन, स्थानीय शासन जो है, लोकल रूलरशिप जो है, गवर्नरशिप जो है, उसका महत्व क्या है, स्थानीय शासन के के महत्व पर प्रकाश डालिए, प्रकाश डालिए। ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। या फिर आपसे दूसरा प्रश्न पूछा जा सकता है, पं, भारतीय पंचायती राज प्रणाली जो है या पंचायती राज प्रणाली को समझाते हुए समझाते हुए इससे संबंधित इससे संबंधित प्रमुख भारतीय संविधान के संशोधन पर चर्चा करें चर्चा करें। इस पर एक प्रश्न आपसे इस तरीके से पूछा जा सकता है। या फिर आपसे इसी से प्रश्न पूछा जा सकता है, पंचायती राज की पंचायती राज की उपलब्धियों उपलब्धियों एवं पंचायती राज की उपलब्धियों एवं पंचायत, माफ़ कीजिएगा, पंचायत प्रणाली पंचायत प्रणाली के समक्ष समक्ष पंचायत प्रणाली के समक्ष जो समस्याएं हैं, समस्याएं, इन पर आपसे पूछा जा सकता है। आ, समस्याएं बताइए। और इसी को और बड़ा करते हुए या अलग प्रश्न के रूप में तथा ऐसे भी पूछा जा सकता है, तथा पंचायती राज पंचायती राज प्रणाली को प्रणाली को सशक्त बनाने हेतु बनाने हेतु कुछ सुझाव दें। तो ये सारे प्रश्न इस नेचर के क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछे जा सकते हैं स्थानीय शासन में और पंचायती राज प्रणाली सिस्टम में। तो इस सारे प्रश्नों का उत्तर किस प्रकार से देंगे उनको जरा मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। सबसे पहले स्थानीय शासन की अगर हम व्यवस्था की बात करते हैं तो हम अपने आप प्रशासन की व्यवस्था के बारे में भी जानें कि हमारे देश में प्रशासन कैसा है। प्रशासन में सबसे पहले केंद्रीय प्रशासन है और केंद्रीय प्रशासन के बाद बाद उसके बाद देखा जाए तो राजकीय प्रशासन है, राज्यकीय राज्यकीय प्रशासन है, यानी कि यूनियन है, यूनियन है, उसके बाद हमारे पास में एडमिनिस्ट्रेशन में स्टेट है। और मुख्य तौर से देखा जाए तो प्रारंभ में हमारे पास में केवल यही दो आ, कह सकते हैं कि अथॉरिटीज़ थीं, स्टेट और यूनियन। लेकिन जैसा कि भारत की जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, सबसे बड़ी बात जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, क्षेत्रफल भी बहुत ज़्यादा है, इन चीज़ों को आधार मानते हुए साथ ही साथ लोकतंत्र की भावना को आधार मानते हुए, लोकतंत्र की भावना को आधार मानते हुए, आधार मानते हुए क्या किया गया कि ये जो सेंटर की जो पावर है इसको न सिर्फ यहाँ तक डिसेंट्रलाइज किया गया बल्कि इसके नीचे भी इसको डिसेंट्रलाइज करने का प्रयास किया गया, जो स्थानीय प्रशासन के तौर पर आता है, स्थानीय प्रशासन के तौर पर जिनको हम लोग जानते हैं। ठीक है, जब हम लोकतंत्र की बात करते हैं तो लोकतंत्र का मतलब होता है, लोकतंत्र का अर्थ ही यही होता है कि जो सर्वोच्च शक्ति है, जो सर्वोच्च शक्ति जो केंद्र के पास है, वो अंतिम रूप से कहाँ तक पहुँचे, अंतिम रूप से उस देश की जनता तक पहुँचे, उस उसके उस तक पहुँचे। तो इस तक पहुँचने के लिए जो चैनल्स हैं वो इस तरीके से ब्रेकेबल चैनल्स होने चाहिए जिससे कि उन तक उनको पहुँचाया जा सके। तो केवल राजकीय स्तर तक ही इसको अगर आप रखेंगे तो जनता तक लोकतंत्र की भावना नहीं पहुँच पाएगी और उसका सदुपयोग नहीं हो पाएगा। हम्म फिलहाल जब हम स्थानीय शासन की बात करते हैं तो स्थानीय शासन को भी हम लोग दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं और वो दो भाग कौन-कौन से हैं, एक तो है शहरी स्थानीय स्थानीय शासन और दूसरा आपका है ग्रामीण ग्रामीण स्थानीय शासन। इस तरीके से आपको दो भागों में इसको बांटने को मिलता है। ये पॉइंट भी हमें ध्यान रखने हैं। क्लियर हो रही है? तो अगर हम इसकी इम्पोर्टेंस को समझें, स्थानीय शासन के अगर हम इम्पोर्टेंस को समझें तो इम्पोर्टेंस में हमें ये पता चलता है महत्व क्या है, किस प्रकार का है। सबसे पहले तो अगर हम इसे लागू करते हैं, स्थानीय शासन को अगर हम यहाँ पर इम्प्लीमेंट करते हैं, तो जो स्थान की जो जनता है यानी आम जनता जो है, उसे सबसे पहले तो अपनी भागीदारी दिखाई देती है नीति निर्धारण में।
तो जब कोई भी नीति निर्धारण हो रहा है तो उसमें स्वयं की भागीदारी जब जनता की दिखती है तो उसका लोकतंत्र में विश्वास जो है वो गहरा होता है। और लोकतंत्र में आम जनता का जितना गहरा विश्वास होगा, लोकतंत्र जो है वो उतना ज़्यादा मजबूत होता जाएगा। ठीक है, प्रजातंत्र जो है इससे बढ़ जाता है, प्रजातंत्र की जो प्रणाली है वो बढ़ जाती है। और स्थानीय स्तर पर, स्थानीय स्तर पर अगर देखा जाए तो कई सुधार देखने को आपको मिलते हैं, क्योंकि वास्तविक रूप में जो अधिक जनघनत्व मिलेगा वो स्थानीय स्तर पर मिलेगा, केंद्रीय स्तर पर नहीं। ठीक है, तो इससे क्या हो जाएगा, जो छोटे मोटे काम हैं जैसे साफ सफाई है, सड़क बनवाना है, पेयजल की व्यवस्था है, स्कूलिंग सही करनी है, लाइब्रेरीज़ हैं, मनोरंजन के जो साधन हैं, शिक्षा जैसी जो आम समस्याएं जो हैं, इनको आसानी से चिन्हित किया जा सकता है और चिन्हित करके इनको दूर करने के दूर करने के उपाय जो हैं वो खोजे जा सकते हैं। तो स्थानीय शासन से ये काफ़ी हद तक ला, लाभ है। डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर भी हो जाएगा, जिसकी वजह से जो भारत में पूर्व में जो लाल फीताशाही जो हमारे यहाँ पर चलती है, लाल फीताशाही का मतलब काफ़ी हद तक डिक्टेटरशिप से आप ले सकते हैं, जो चलती है वो समाप्त होनी शुरू होगी और सत्ता का विकेंद्रीकरण जो है वो आसानी से होगा, जिससे जो केंद्रीय योजनाएं हैं, केंद्रीय योजनाएं जो हैं वो स्थानीय स्थानीय प्रशासन स्थानीय प्रशासन के सहायता से सहायता से आम जनता तक पहुंच सकेगी। तो ये लोकतंत्र का सही उदाहरण प्रस्तुत कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखा जाए तो स्थानीय शासन जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी का एक उदाहरण लेते हुए अगर हम पंचायत प्रणाली की बात करें, इसी का उदाहरण लेते हुए अगर हम पंचायत प्रणाली की बात करते हैं तो ये पंचायती राज सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने जैसा होगा। पंचायती राज प्रणाली, पंचायती राज प्रणाली, आपको मालूम है कि इसके लिए रिकमेंडेशंस जो हैं वो बलवंत राय मेहता और उनकी कमेटी के द्वारा दिए गए थे। बलवंत राय मेहता कमेटी जी की कमेटी के द्वारा जो है ये रिकमेंडेशंस दिए गए थे, जिसके द्वारा भारत में स्थानीय प्रशासन में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत हुई है। यहाँ पर एक स्टेटमेंट ध्यान रखना हमें बहुत ज़रूरी है जो कि गांधी जी का है, और गांधी जी का एक स्टेटमेंट है जिसमें उन्होंने कहा है कि सच्चा लोकतंत्र क्या है, सच्चा लोकतंत्र क्या है। तो उन्होंने बताया है कि सच्चा लोकतंत्र वो है, सच्चा लोकतंत्र के बारे में बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन है, मैं वो स्टेटमेंट चाहूँगा कि मैं यहाँ लिख दूं। लिखा है, सच्चा लोकतंत्र वह नहीं है, वह नहीं है जिसमें केंद्र में बैठकर बैठकर राज्य चलाया जाए। इस तरीके के कोट्स जो हैं आप लिख सकते हैं। बल्कि वह है, बल्कि वह है जो गांव के प्रत्येक व्यक्ति, जो गांव के प्रत्येक व्यक्ति के सहयोग से चलाया जाता हो। तो हमारे, हमारा जो देश है वो ग्राम प्रधान है, ध्यान रखेंगे, हमारा जो कंट्री है वो ग्राम प्रधान है। तो इसलिए हम सेंटर में बैठ करके गवर्नमेंट नहीं चला सकते हैं, बल्कि गवर्नमेंट तो सेंटर से ही चलेगी, पर उसे गांव के प्रत्येक व्यक्ति की सहायता से चलाया जाना चाहिए। इसका मतलब ये है कि सेंटर की पावर को आप पूरी आम जनता की सहायता से ही यूज़ करेंगे। इसी को हम पावर का डिसेंट्रलाइजेशन बोलते हैं, विकेंद्रीकरण बोलते हैं। तो यहाँ पर इस लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की जो अवधारणा है, इसको वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में, 1993 में तिहत्तरवें संविधान संशोधन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जो है वो शुरू किया गया है। और जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन के माध्यम से जो पंचायती राज है उसकी नींव जो है वो रखी गई है देश में अगर देखा जाए तो। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो पंचायती राज किस प्रकार की सुविधाएं देता है कि जो निचले स्तर के जो प्रशासन हैं उसमें जनता की भागीदारी को बढ़ावा देता है। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम इस संविधान संशोधन अधिनियम की बात करें तो ये अधिनियम उन्नीस सौ बानवे का है, जो कि उन्नीस सौ तिरानवे में आपको लागू होता हुआ दिखाई देगा। तो इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि इसके द्वारा पंचायती राज जो है, इसके द्वारा पंचायती राज जो है इसको संवैधानिक दर्जा मिला। पहला पॉइंट, संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ इसे, पंचायती राज को। दूसरा पॉइंट हमको देखने को मिलता है कि इसके जो डिटेल्ड प्रोविजंस हैं, जो प्रावधान हैं, प्रावधान, इनको अनुसूची सॉरी भाग नौ में जोड़ा गया। किसमें जोड़ा गया? भाग नौ में। और भाग नौ में अनुच्छेद 243 से 243 ओ तक इनके सारे प्रोविजंस रखे गए हैं, आपको मालूम है। इसके अलावा इसी संविधान संशोधन के द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़कर, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़कर पंचायत की जो विषय वस्तु है उसका उल्लेख हुआ है या पंचायत का उल्लेख हुआ है, साधारण रूप से आप बता सकते हैं। तो पंचायत को अगर देखा जाए तो बाई आर्टिकल अगर देखें तो 243 से 243 ओ तक आपको देखने को मिलेगा। पार्ट के हिसाब से देखें तो पार्ट नाइन में है और शेड्यूल के हिसाब से हमें याद रखना है ये अलेवन शेड्यूल में रखा गया, तो इनमें भाषा इस तरीके का प्रयोग कर सकते हैं। तो अब ये जो पंचायत है, ये पंचायत का अगर स्तर देखा जाए तो इस पंचायत का स्तर जो है वो कैसा है, ये पंचायत त्रिस्तरीय है। कैसी है? त्रिस्तरीय। और विशेष रूप से हमें ये ध्यान रखना है कि अगर कहीं पर किसी भी राज्य की जनसंख्या जो है वो 20 लाख से कम है तो 20 लाख से कम राज्य में केवल दो स्तर की जो है वो पंचायती राज व्यवस्था होगी, लेकिन फिलहाल तो ऐसा नहीं। ठीक है, तो ज़रा देखिए वो तीन स्तर कौन-कौन से हैं। अगर हम बात करते हैं तो वो तीन स्तर हमको कौन-कौन से देखने को मिलते हैं, ये मान लेते हैं हम ये तीन स्तर बना लेते हैं इस तरीके के। तो जो पहला है, ये दूसरा है और ये तीसरा है। तो पहले स्तर पर आपको जिला देखने को मिलेगा, जिला देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो है जिला परिषद वगैरह जो हैं, जिला परिषद, ठीक है, इनको जिला पंचायत के रूप में हम लोग चलाते हैं, जिला पंचायत के रूप में इनको हम लोग जानते हैं। दूसरे पे स्तर पर आता है हमारा जो है ब्लॉक, दूसरे स्तर पर क्या आता है, ब्लॉक आता है। तो इसमें जो है ये एक तरीके से क्षेत्र पंचायत होती हैं, जैसे यूपी में अगर देखा जाए तो क्षेत्र पंचायत आपको दिखाई देंगी, क्षेत्र पंचायत या पंचायती समिति, पंचायती समिति वगैरह जो है आपको यहाँ पर बनती हुई दिखाई देंगी। और तीसरे नंबर पर जो है वो आपका वो ग्राम है, तो इसमें जो है आपका ग्राम पंचायत बनता है। क्या बनता है? ग्राम पंचायत। तो ये त्रिस्तरीय व्यवस्था जो है भारत में पंचायती राज प्रणाली की हमको देखने को मिलती है। पंचायत से संबंधित कुछ प्रावधानों में अगर हम ध्यान रखें तो पंचायत का जो कार्यकाल है, कार्यकाल ये इसकी प्रथम बैठक से निर्धारित होता है और प्रथम बैठक से अगले पांच वर्ष के लिए होता है। किसके लिए होता है? कितने वर्ष के लिए होता है? प्रथम बैठक, यानी किसी पंचायत की प्रथम बैठक से उसका कार्यकाल अगले पांच वर्ष तक के लिए होता है। लेकिन क्या इससे पहले इसका विघटन नहीं हो सकता है? बिल्कुल, इससे पहले इसका विघटन भी किया जा सकता है। तो आप ये पॉइंट भी यहाँ पर ऐड करेंगे, इससे पहले इसका विघटन किया जा सकता है। लेकिन जब कभी भी बीच में विघटन हो जाए, ध्यान रखेंगे, जब कभी भी बीच में विघटन हो जाता है तो इस विघटन के बाद अगला अगला जो मतलब चुनाव है वो छः माह के अंदर हो जाना चाहिए। छः माह के भीतर चुनाव जो है वो होना आवश्यक है। लेकिन इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मान लेते हैं कि पाँच साल के लिए कोई पंचायत चुनी गई और तीन वर्ष बाद जो है उस पंचायत का विघटन हो गया, तो शेष अभी दो वर्ष बचे हैं, तो जो नई पंचायत होगी वो दो वर्ष के लिए ही चुनी जाएगी।
लेकिन इसमें एक और पॉइंट भी हमें ध्यान रखना है कि अगर पाँच वर्ष के लिए जो पंचायत चुनी जानी थी, इसका विघटन पाँच वर्ष के पश्चात पाँच वर्ष आठ माह में हो गया है, तो अभी हमारे पास में चार माह जो है वो शेष बचे हैं। तो इन चार माह के लिए चुनाव कराना जो है वो आवश्यक नहीं है, फिर नई पंचायत का जो है वो गठन हो जाएगा। ठीक है, यानी छः माह से अगर कम का समय बचा हुआ है तो नई पंचायत का चुनाव वहाँ पर हो जाता है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो पंचायत में आपका रिजर्वेशन सिस्टम भी है। और रिजर्वेशन सिस्टम देखिए, पंचायत का मुख्य उद्देश्य जो है मुख्य रूप से महिलाओं और जो पिछड़ा वर्ग के लोग जो है, पिछड़े वर्ग के जो लोग हैं, वर्ग के लोग, यहाँ पर पिछड़े वर्ग के लोग का मतलब केवल ओबीसी से नहीं है, जो कोई भी पिछड़े हुए हैं, चाहे वो एससी हो, चाहे वो एसटी हो, चाहे वो महिलाएँ हों या फिर कोई भी हो, तो उन सब के लिए उनको बराबर दर्जा देने जैसा है, इसलिए इनके रिजर्वेशन का भी प्रावधान किया गया है। तो हर राज्य विधानमंडल जो है, उस राज्य विधानमंडल को यह अधिकार दिया गया है कि वो अपने राज्य के पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए क्या कर सकते हैं, आरक्षण की व्यवस्था कर सकते हैं। इसलिए आपको पंचायतों में आरक्षण भी देखने को मिलता है और ये यूपी में भी आपको देखने को मिलता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर देखें तो जितने भी स्तर, ये तीनों स्तर हैं और इन तीनों स्तर में अगर आप देखेंगे तो महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए एक बटे तीन सीटों का आरक्षण आपको देखने को मिलता है। और कोई राज्य चाहे तो अपने विधानमंडल के द्वारा इन सीटों की संख्या को जो है क्या कर सकता है, बढ़ा सकता है, लेकिन कम नहीं कर सकता, कर सकता, कम नहीं कर सकता है, बढ़ा सकता है। तो इस तरीके से हमें रिजर्वेशन प्रणाली भी जो है वो देखने को मिलती है, जिससे कि जो है वो उत्थान किया जा सके, आगे लोगों को बढ़ने का मौका दिया जा सके। ठीक है, अब अगर हम देखें तो पंचायत की उपलब्धियां किस प्रकार से हैं। अगर हम देखें तो पंचायती राज की क्या कुछ उपलब्धियां हैं, क्या इससे कुछ फर्क पड़ा है या नहीं पड़ा है। अगर हम इसको देखें तो पंचायती राज व्यवस्था की वजह से देश में मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो राजनीतिकरण जो है, राजनीतिकरण हो, आधुनिकीकरण हो या फिर सामाजिकीकरण हो, इस तरीके की जो भी चीज़ हैं, इसका जो है मुख्य तरीके से इनकी जो अगर देखा जाए तो ये इन ये ये लोगों का इसमें पार्टिसिपेशन बढ़ा है। ठीक है, तो मूल रूप से हम ऐसे कह सकते हैं कि राजनीतिक या आधुनिकीकरण या सामाजिकरण की जो भूमिका है उसकी भूमिका जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। तो इसकी भूमिका जो है लोगों के बीच जो है इसकी भूमिका लोगों के मध्य इनकी भूमिका बढ़ी है।
तो ये एक तरीके से उपलब्धि है, ठीक है। दूसरा पॉइंट हमको यहाँ पर क्या देखने को मिलता है कि जो आम जनता है, जो साधारण लोग हैं, वो भी डायरेक्ट अगर देखा जाए तो उनकी डायरेक्ट सहभागिता होती है, डायरेक्ट सहभागिता है इस कार्य में, इस वजह से भी हमको ये देखने को मिलता है। और इसके अलावा लोकतांत्रिक जो सत्ता का विकेंद्रीकरण है, लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक सत्ता का विकेंद्रीकरण जो है, विकेंद्रीकरण हुआ है और विकेंद्रीकरण होने से आम जनता को काफ़ी ज़्यादा फायदे होते हैं। जैसे कि तमाम तरीके से अगर देखा जाए, निर्धनता का जो स्तर है वो थोड़ा सा कम होने में सहायता प्रदान हो सकती है। इसके अलावा निरक्षरता को जो है हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा जितने भी असंगठित क्षेत्र हैं, ठीक है, असंगठित क्षेत्र, इनका जो है हित किया जा सकता है। जितने भी गांव की आबादी है, गांव की आबादी में रहने वाले जो लोग हैं उनको हम लोग जो है प्रशासन के अंदर लेकर के आ सकते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है हमको इसमें फ़ायदा दिलाती हैं, ठीक है। क्लियर हो रही है बात। अगर हम देखा जाए तो पंचायती व्यवस्था से अगर देखा जाए तो महिलाओं महिलाओं की सामाजिक भागीदारी क्या हो गई है, सामाजिक भागीदारी भागीदारी एवं राजनीतिक भागीदारी, राजनीतिक भागीदारी जो है वो पहले से बढ़ी है, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें भी हमको देखने को मिलती हैं। तमाम सारी योजनाएं केंद्र सरकार के द्वारा प्रशासन, स्थानीय प्रशासन के लिए फिर उनको लागू करी गई हैं। जैसे आपको मनरेगा के बारे में मालूम होगा, मनरेगा, ठीक है, मनरेगा केंद्र सरकार के द्वारा स्थानीय स्तर पर, ठीक है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, सड़क योजना, ये सब जो है केंद्र की हैं। इंदिरा आवास योजना, इंदिरा आवास योजना, ठीक है, हैं, रोजगार गारंटी योजना, रोजगार गारंटी योजना, ये सब वो योजनाएं हैं जो केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार और उसके जो निचले स्तर की जो पंचायत व्यवस्थाएं हैं उनको लागू करने के लिए केंद्र सरकार को रास्ता मिलता है एक तरीके से, जिससे कि वो आम जनता तक पहुंच सकते हैं और आम लोगों को इससे काफ़ी फ़ायदा होता है। स्वच्छ भारत मिशन चलाना है तो उसमें स्वच्छ भारत मिशन चलाया गया है। भारत को ओपन डेफिकेशन फ्री बनाने में काफ़ी ज़्यादा इन्हीं पंचायतों का ही योगदान है या स्थानीय निकायों का ही बहुत ज़्यादा योग, योगदान है। हालांकि पूरी तरीके से कागज़ के ऊपर देखा जाए तो ओपन डेफिकेशन फ्री ज़रूर हो गया होगा इंडिया, पर अभी भी ये काफ़ी ज़्यादा चल रहा है खुले में शौच वगैरह वाला जो सिस्टम है वो। हम्म?
तो इसका मतलब ये है कि पंचायती राज प्रणाली जो है उसके सामने कुछ समस्याएं भी होंगी, कुछ समस्याएं भी होंगी पंचायती राज प्रणाली की। और सबसे बड़ी समस्या में देखिए, जब भी इस तरीके से देखा जाए तो अगर अगर समस्या नहीं होती तो हमारे यहाँ हर जगह पर पंचायती राज प्रणाली जो है वो सक्सेसफुल होती, हर जगह पर हमको उसको सफल रूप जो है वो देखने को मिलता। स्वाभाविक सी बात है कि हर जगह पे सफल रूप नहीं देखने को मिला है, तो उसके कुछ ना कुछ जो है वो क्या हैं, कुछ चैलेंजेस भी हैं। तो उन चैलेंजेस में किस तरीके की चीज़ें आती हैं, जैसे अगर देखा जाए तो भ्रष्टाचार है, भ्रष्टाचार सबसे बड़ा चैलेंज है। पूरी संरचना में काफ़ी ज़्यादा भ्रष्टाचार व्याप्त है। जो ग्राम सभा के जो लोग होते हैं, ग्राम सभा के लोगों में जागरूकता की कमी है, इसलिए जो कोई उन्हें जहां कहीं वोट डालने के लिए डाल कहता है वो वहां वोट डाल देते हैं। तमाम सारी केंद्रीय योजनाएं जो हैं, केंद्रीय योजनाएं ग्राम स्तर तक पूर्ण रूप से नहीं पहुंचती। इसका प्रमुख कारण जो है वो निरक्षरता है, तो निरक्षरता जो है वो भी एक तरीके से इसकी प्रमुख समस्या है, है ना। तो इस तरीके की काफ़ी जो है समस्याएं आप लिख सकते हैं जो आपको समझ में आती है कि हाँ, ये जो पंचायती व्यवस्था है उसके समक्ष लाई जा सकती है। लाल फीताशाही जो है बहुत ज़्यादा चलती है, इसको समाप्त करना, ठीक है, अपना डंडा चलाना जो है इसको, ठीक। तमाम प्र, प्रकार से अगर देखा जाए तो तमाम प्रकार के जो वित्तीय संसाधन हैं, संसाधन उनकी कमी है। तमाम सारे ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय संसाधन की कमी है, ठीक है। निर्धनता है बहुत ज़्यादा, उत्तरदायित्व किसी का नहीं है, उत्तरदायित्व की कमी है, समय पर चुनाव नहीं कई सारे पंचायत करा पाते हैं। तो ये सब आपके जो हैं वो क्या हैं, पंचायती राज के सामने समस्याएं हैं जिनको आपको क्या किया जाना चाहिए, प्रशासन की दृष्टि से अगर देखें तो सुधारा जाना चाहिए। क्लियर है? तो इस तरीके से पंचायती राज या स्थानीय शासन से संबंधित अगर प्रश्न आएंगे तो इस प्रकार की चीज़ों को आप ज़रूर अपने नोट्स में ऐड करें और इसी तरीके के प्रश्नों के उत्तर लिखने का प्रयास करें। आशा करते हैं कि आपका समय शुभ हो। धन्यवाद।